बीते 30 जून को रात में 9 बजे के बाद अनलोक वन के तहट कर्फ्यू का पालन करवाने फतेगंज सरकल पे पुलीस तेना थी तब टूवीलर लेके कुश्वन सी धोत्रा नाम का एक यूवा निजम पुरा की और फतेगंज सरकल से जा रहा था तब फतेगंज पुलीस ने उसे रोक कर पुछताच की तब कुश्वन सी धोत्रा कुछ ठोस वज़न नहीं बता पाया तब फतेगंज पुलीस के साथ लाडी जवान प्रतिक सोलंकी भी फर्स पे तैनात थे कर्फ्यू के नियमों के भंके चलते कुश्वन सी धोत्रा को पुलीस स्टेशन ले जाने की जिम्मेदाली एलाडी जवान प्रतिक सोलंकी को दी गई जिसके बाद कुश्वन सी धोत्रा के टूविलर पे एलाडी जवान पीछे बैट कर पुलीस स्टेशन की और निकले जिस दोरान रास्ते में स्पीड ब्रेकर पे कुश्वनसी धोत्रा ने अपना टू विलर धीमे करने की वज़ाए और तेज चला कर LRD जवान प्रतिक सोलंकी को अपने वाहन से नीचे पटक दिया जिस वज़ा से LRD जवान प्रतिक सोलंकी को शेर में गंभीर चोटे आई थी उन्हें तुरंती SSJ अस्पताल में भर्ती करवाया गया जहां LRD जवान की कल देर रात मौत की खबर आई LRD जवान के मौत के साथ फतेगंज पुलिस ने आरोपी कुश्वन सी धोत्रा को हिरासत में ले लिया है और आई पी सी कलम 304 की तहट आगे की कारेवाही शुरू की है रविंद्र सींग करीने हतो यहने पूर जडपे भगावी यहने बंपर आईवु यह बंपर ब्रेक नामारी यहने कुदावी दिदु अमा पाच्रेवट बेढला प्रतिक बाई नीचे पड़ी यहा अने यहने माथामा इंजरी यहती जेनु सार्वार दर्म्यान गई काले मोत निप जुतू अने आरोपी विरुद गुनो दाखल करी अने एरेस्ट करी लेवा मावल चे लगबग 304 दाखल करवा मावल चे आई पीसी नी सेक्षन 304 विगिर मुझबनो दाखल करवा मावल चे नहाल फते गण पूली स्टेशन ना कब जाए ठड़ चे